नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पर। आज मैं आपको बताऊंगी आंखों से वशीकरण। जी हाँ, सिर्फ और सिर्फ आंखों से वशीकरण। जो लोग कहते हैं कि हम दरिया के पास नहीं जा सकते, हम कुछ मिट्टी में नहीं दबा सकते, हम किसी सामग्री का प्रयोग नहीं कर सकते और हम घर से बाहर ही नहीं निकल सकते, तो कुछ ऐसा बताइए कि हम अपने घर से ही इस वशीकरण को कर पाएं और जिसका असर पूर्ण रूप से हो। तो मैं आपको बताती हूँ एक ऐसा वशीकरण उन लोगों के लिए जो लोग घर से बाहर नहीं जा सकते, कोई सामग्री एकत्रित नहीं कर सकते। उन लोगों को यदि किसी को वश में करना है तो किस तरह करें। कुछ लड़कियां कहती हैं कि वे ऐसा नहीं कर पाती, कुछ लड़के नहीं कर पाते, कुछ गृहिणियां हैं जो घर के बाहर नहीं जा पाती, लेकिन उन सबको इस वशीकरण की आवश्यकता है। जो इनके अपने हैं वे इनसे दूर जाते जा रहे हैं और वे चाहते हैं कि उनके अपने उनके पास ही रहें, तो उनको इस वशीकरण की सहायता लेनी होगी। सबसे पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों कि इसमें जो सामग्री चाहिए वो सामग्री मात्र एक गिलास पानी है। जी हाँ, हमें एक गिलास पानी चाहिए, मात्र एक गिलास पानी और एक सिद्ध मंत्र की मदद से किस तरह आप किसी को अपने वश में कर सकते हैं ये मैं आपको बताती हूँ। दोस्तों, जब भी आप इस विधि का प्रयोग कर रहे हों तो इस बात का खास तौर पर ध्यान रखिए कि आपके आसपास कोई ना हो, आप उस समय अकेले हों, क्योंकि अगर आप अकेले होंगे तो इसका असर आपको जल्द से जल्द देखने को मिलेगा। अन्यथा आप कहेंगे कि हमने आपके अनुसार विधि का प्रयोग किया और उसका असर नहीं हुआ, क्योंकि कई बार गलतियां हमसे ही हो जाती हैं जिनकी वजह से विधि का प्रयोग सही प्रकार से नहीं हो पाता है और हम कहते हैं कि वशीकरण असर नहीं करता, लेकिन ऐसा नहीं है। ये जो एक गिलास पानी का वशीकरण है ये पूर्ण रूप से असर करेगा, लेकिन तभी जब इसका प्रयोग आप सही तरीके से करेंगे। दोस्तों, इस विधि को करने के लिए कोई पाबंदी नहीं है, आप किसी भी दिन इसको कर सकते हैं। हफ्ते के सातों दिन में से जिस दिन आपको सहूलियत हो उस दिन से आप इस विधि की शुरुआत कर सकते हैं और किसी को अपना बना सकते हैं। तो आपको करना क्या है, आइए देखते हैं। किसी व्यक्ति को वश में करने के लिए जो मंत्र आपको मैं बता रही हूँ उसको ध्यानपूर्वक सुनिएगा और इस मंत्र के जाप से पहले उस व्यक्ति का नाम लीजिएगा जिन्हें आप वश में करना चाहते हैं। मान लीजिए उस व्यक्ति का नाम है रानी, तो आप कुछ इस तरह जाप करेंगे।
रानी मम वश्यम कुरु। इस तरह सात बार आपको मंत्र का जाप करना है और मंत्र का जाप करते समय गिलास पर अपनी हथेली को घुमाना है। हथेली को घुमाते हुए सात बार इस मंत्र को बोलना है और उसके बाद तीन बार आपको उस व्यक्ति का नाम लेना है और पानी में फूंक मारनी है। इसके बाद आप इस जल को कोई भी गमले में डाल सकते हैं, पर इसे कोई नाले में मत फेंकिएगा, किसी गलत जगह पर मत फेंकिएगा। लेकिन जो गमले होते हैं वहां आप इस जल को फेंक सकते हैं। लगातार सात दिन आपको ये प्रयोग करना है और वैसे तो मात्र दो दिन में आपको इसका असर दिखने लग जाएगा, पर सात दिन में ये वशीकरण पूरा हो जाएगा। और फिर जो इंसान जिसके लिए आप ये वशीकरण कर रहे हैं वो पूर्णतः आपका हो जाएगा, आपसे दूर कभी नहीं जाएगा, ताउम्र सिर्फ आपके ही बंधन में बंध के रह जाएगा। दोस्तों, इसके अलावा अगर आपको अपने जीवन में कोई अन्य समस्या है तो आप स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉल करें और गुरुजी से बात करके अपने जीवन की सभी परेशानियों को दूर कर अपनी मनोकामनाओं को पूरा कीजिए। और सबसे बड़ी बात यह है कि आप सबकी प्राइवेसी का पूरा ध्यान रखा जाएगा, तो बिल्कुल भी देर ना करें और स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर अभी कॉल कीजिए। गुरुजी से बात करके अपनी सभी परेशानियों का निदान पाइए और वो भी तुरंत ही। तो अब मुझे इजाजत दीजिए, नमस्कार।